गूर्णिंग फ्रेंड्स गूर्णिंग मतलब तोरे देर बात बनानों ये वीडियो और सुबा जहाँ पर ता उधर का मतलब जो शादू बाबा जी थे वो तो सुबा सुबा बोल रहे थे कि निकलो निकलो इधर से निकलो इसलिए जल्दी निकल गया और ये मंदिर एक किलो कि ये पूरी मंदिर देख सकते हो आप ब्रह्मा बिश्मु मोईश्चर का तीनों रूप स्थाफित है इस मंदिर में कि मेरे इधर से अड़िवार करीब 160 किलो मेटर जैसा है कल तक पहुंच जाओंगा अभी तोरा बैटा हूं क्योंकि धूब बहुत है गर्मी के मौजम में आ चुका हूं उत्रगंड में तो ठांड सा बहुत अभी गर्मी में आ चुका हूं धूप है बहुत इसलिए एक पेर के नीचे बैठा हूं और मेरे धन्नों जे वो देख सकतो इधरी ख़रा है और यह नया मतलब मैट लिया हूं मैं कली लिया क्योंकि खाले टेंट में नीचे सोने में दिक्कत होते हैं नीचे से ठंडा आ जा लिड़ाता है कि खालि यह बहुत टाइम से चल रहा हूं और आभी टाइम हो रहे है दो पूरा सरीर पसीने से भीग चुका था और मेरा ये दन्नो इधर खड़ा है तुरा नहा के निकलेंगे पानी बहुत मस्द गिर रहा है ये जमीन में पानी मतलब उदर नल लगा हुआ है और जमीन में पानी दे रहा है इधर से पानी बहुत मस्द गिर रहा है तो अब मस्द प है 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 मज़ा रहा है इसमें इसमें घर्मी में इसे पाणी में नाने का मज़ा यह लगे बहुत तंडी है यह चुटी है नल का पाणी अंदर मिट्टी के नीचे से उठाए जाए रहा है हुआ है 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 अब नान हो चुका है तोड़ा बैठा हूं क्योंकि धूब बहुत ज्यादा है और गर्मी लग रही थी इसलिए तो नहा लिया प्रेश भी लुड़ा है अभी इधर छाव है तोड़ा रेस्ट करके फिर निकलेंगे अभी निकल चुका हूं नहाने के बाद रोड पे आ चुका हूं अभी आगे चलेंगे देखते हैं रात तक का चल पाते हैं और का पर रात को रुखने का जगा मिलता है देखते हैं अभी शाम के शाड़े चौब ज़रा है और मैं चली रहा था तो साड में कुछ जानवर दिख गया हरिन के जैसे दिखता है लेकिन बहुत बड़ा है हरिन से बहुत बड़ा है शायद हरिन ही होगा इतना बड़ा हरिन तो मैंने देखा नहीं कभी गोड़े जैसे लगता है आप लोगों को भी दिखा दूँगा पास जा नहीं सकते क्योंकि पास जाने से भाग जा रहा था थोड़ा दूर से शूट किया हरिन है क्या कौंशी जन्वर है पता नहीं को लेकिन बहुत बड़ा है फेस हरिन जैसे है छोटा-छोटा सिंह के आप लोग बताव कौंशी क्या है कौंशी जन्वर है का ज्यादा पास जा नहीं क्योंकि भाग भागड़ा है कि बहुत सारे हैं है कि हलो फ्रेंट्स है अभी रात के दस बज रहा है और कि सोचा था थोरा सा आगे जाओंगा सोने का जगा तो मिल नहीं रहा था लेकिन जहां पर रात को खाने के लिए रुपा था इधर ही दुकान में तोड़ा खाना खाया उधर बोल रहे थे कि चार पाच किलोमेटर के बाद फोरेस्ट चलो हो जाता है फिर मैंने सोचा रात को इतने रात को फोरेस्ट में एंट्री करना ठीक नहीं होगा इसलिए पास में गाव है गाव वालों से पूछ के य पूछ लिया बोला ठीक है आप रूप सकते हो कोई दिक्कत नहीं है और यह देखो इधरी साइकल को इधरी ख़रा कर दिया और अब लेटने का जुगार करेंगे ठीक है मिलते है नेक्स्ट वीडियो में तब तक आप लोग सपोर्ट करते रहिए और सास्क्राइब करना मत भूलना आपके सास्क्राइब से मुझे मोटिवेट मिलता है